Hello friends, welcome to Golden Career. आज का हमारा टॉपिक है क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तो Quadratic Equations आप लोग को ऑलरेडी आती होगी, बट बेसिक मेथड्स आता होगा, तो आज हम लोग देखेंगे कैसे शॉर्टकट में इसको हम कर सकते हैं। ठीक, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन सबसे पहले इसमें क्या होता है, दो इक्वेशंस दी हुई होती हैं। ठीक, किस तरह से दी होती हैं, एक होती है a x square plus b x plus minus b x plus minus c is equals to zero, और दूसरी होती है a y square plus minus b y plus minus d is equals to zero. ये दोनों इक्वेशन दी होती हैं, आपको इन्हें सॉल्व करके इनके रूट्स की वैल्यू फाइंड करनी होती है। उसके बेसिस पे एग्जाम में क्वेश्चन आपका आता है, आपके पास ऑप्शंस दिए होते हैं x greater than y, x less than y, x less than equals to y, x greater than equals to y और लास्ट होता है सी एंड डी। ये सारे आपके पास ऑप्शंस दिए होते हैं, इनमें से आपको चूज करना होता है, यानी यहाँ पे कहीं पे भी आपको रूट्स की वैल्यू नहीं बतानी होती है। तो अगर हम ये तरीका सीख जाएं कि हम देख के पहचान सकें कि एक्स ग्रेटर होगा या लेस होगा या स्मॉल या इक्वल टू होगा या सी एंड डी होगा, तो हमें सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं होगी। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं बेसिक कंसेप्ट क्या होता है। अगर हम एक इक्वेशन उठाएं यहाँ पर से, तो एक इक्वेशन जैसे हमने ले ली x square plus eight x plus sixteen is equals to zero, दूसरी y square plus nine y plus eighteen is equals to zero. ठीक, ये नॉर्मल प्रोसीजर है सॉल्व करने का। कैसे हम लोग करते थे पहले, अगर हम लोग को याद होगा तो हम लोग कैसे करते थे इसको, इसको हम लोग को कन्वर्ट करना है ए प्लस बी के फॉर्म में और इसको कन्वर्ट करना है ए बी के फॉर्म में। तो ए प्लस बी के फॉर्म में हम लोग ने कन्वर्ट किया तो ये क्या बन जाएगा, four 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 plus four eight और फोर इंटू फोर सिक्सटीन। तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, x square is equals to sorry x square plus four x plus four x is equals to sixteen. Further solve करेंगे तो एक कॉमन में कर लिया हमने x four x plus four bracket close और दूसरी वैल्यू क्या आ जाएगी plus four x plus four, ठीक, is equals to zero. Next क्या है, x प्लस फोर एक ब्रैकेट में और दूसरे ब्रैकेट में भी x प्लस फोर, तो यहाँ पे x की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस फोर और माइनस फोर, दो ये रूट्स आ गए। ठीक, अब इसी तरह y की वैल्यू सॉल्व करते हैं तो y को कैसे सॉल्व करते हैं, यहाँ पे इसको कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, nine, three plus six is equals to nine और थ्री इंटू सिक्स इज एटीन, तो इसको भी ऐसे कर लेंगे ब्रैकेट में y plus six plus three y plus six is equals to zero.
Y plus six एक ब्रैकेट में और दूसरे में y plus three, तो यहाँ पे y की वैल्यू आ गई माइनस सिक्स और माइनस थ्री, ठीक। ये हमारा पुराना कंसेप्ट है, जिससे करने जाएंगे तो हमारे अच्छे खासे पाँच से छः मिनट जो है वो वेस्ट हो जाएंगे, तो हमें इस तरह से इसको नहीं करना। फिर इसके बाद भी क्या करते हैं, हम कंपैरिजन करते हैं, एक्स को लिखते हैं, वाई को लिखते हैं, पहली वैल्यू क्या है माइनस फोर माइनस फोर, फिर दूसरी वैल्यू क्या थी माइनस सिक्स और माइनस थ्री। तो यहाँ से देखते हैं एक बार जो है वो एक्स जो है वो ग्रेटर देन है, एक बार एक्स ग्रेटर है वाई से, दूसरी बार एक्स स्मॉलर है, एक बार ग्रेटर एक बार एक्स स्मॉलर, ठीक। फिर दूसरी बार देखेंगे फिर से ग्रेटर और फिर से स्मॉलर, ठीक। तो यहाँ पे क्या हो गई, और ग्रेटर और स्मॉलर जैसा कोई ऑप्शन नहीं है तो सी एंड डी ऑप्शन हो जाएगा आप, आपका, ठीक। तो इतना हमें सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं पड़ती अगर हमें साइन टेबल आती। क्या है ये साइन टेबल, आइए समझते हैं। साइन टेबल के इस क्वेश्चन में बहुत इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंस है। सबसे पहले क्या होगा, अगर दोनों रूट्स प्लस प्लस के होंगे तब हमेशा आपकी वैल्यू माइनस माइनस की आएगी। अगर ऊपर जो है आपके क्वेश्चन में माइनस और प्लस होगा तो रूट्स हमेशा प्लस प्लस के होंगे। अगर प्लस और माइनस के होंगे तो माइनस और प्लस होगा, और अगर माइनस माइनस होगा तो प्लस और माइनस होगा। ये है साइन टेबल। हमेशा क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले आपको इसको बना लेना है। अगर दिमाग में बना पाए तो ठीक है, नहीं तो पेपर में दो मिनट लगेगा लिखने में, इससे आपका क्वेश्चन बहुत जल्दी सॉल्व हो जाएगा। अब इसकी कंडीशन क्या होंगी चलिए देख लेते हैं। इफ़ क्या क्या कंडीशंस हैं, अगर x की वैल्यू, यहाँ पे x और y की मैं वैल्यू बताऊंगी, ठीक है। अगर x में आपके पास प्लस और प्लस है तो और y में माइनस और माइनस है, ठीक। जैसे कि अभी पिछले क्वेश्चन में हम लोगों ने देखा था कि पूरा प्लस था, अभी क्वेश्चन सॉल्व करके भी बताऊंगी। तो हमेशा यहाँ पे क्या होगा, x is greater than y, क्योंकि दोनों की वैल्यू प्लस है, तो आपको डायरेक्ट ऑप्शन को टिक कर देना है, सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक। ये हो गई पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन क्या है कि अगर x और y की वैल्यू, x की वैल्यू माइनस माइनस है और y की वैल्यू प्लस प्लस है, तो हमेशा y is greater than x, ठीक। ये दूसरी कंडीशन हो गई। नंबर थ्री, अगर x की वैल्यू प्लस है और माइनस है और y की वैल्यू प्लस है और माइनस है, तो आंसर हमेशा सी एंड डी होगा, ठीक। नंबर फोर क्या कहती है, अगर x की वैल्यू माइनस और प्लस है और y की वैल्यू भी माइनस और प्लस है, तो हमेशा आंसर फिर से सी एंड डी ही होगा। फिर इसके बाद और देखते हैं, नेक्स्ट कंडीशन हमारी है, अगर x की वैल्यू प्लस है और माइनस है और y की वैल्यू माइनस और प्लस है, तो फिर से आंसर हमेशा सी एंड डी ही होगा। फिर देखते हैं नेक्स्ट, ये आपको याद नहीं करना, आपको केवल याद करना है ये साइन टेबल, और वो भी याद नहीं करना, जब भी आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो इनको करते चलना है, तो ऑटोमेटिक आपको समझ में आ जाएगा कि कब वैल्यू सी एंड डी होगी और कब ग्रेटर देन और लेस देन होगी, जिससे आपको क्वेश्चन जो है वो सॉल्व नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। बस आपको रूट्स निकालने होंगे। और लास्ट कंडीशन क्या है, नंबर सिक्स, अगर एक्स की वैल्यू माइनस है और वाई की वैल्यू प्लस है, और एक्स की वैल्यू प्लस है और वाई की वैल्यू माइनस, तो भी आंसर आपका हमेशा सी एंड डी ही होगा। अब देखिए जो एक इक्वेशन हम लोगों ने सॉल्व करी थी उसको इस साइन टेबल की मदद से करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अभी हम लोगों ने जो इक्वेशन लिखी थी वो क्या थी, x square plus eight x plus sixteen equals to zero, ठीक। दूसरी क्या थी, y square plus nine y plus eighteen is equals to zero, ठीक। ये हमारी इक्वेशन थी, हमने लंबे प्रोसेस से सॉल्व किया था। अब इसको शॉर्टकट में देखते हैं। अगर हमने यहाँ पे साइन टेबल बना लिया है, ठीक, जैसे कि ये साइन टेबल हमारा गिवन है यहाँ पे, तो अब हम इसको नहीं बनाएंगे, ठीक। तो इसमें आप देख पा रहे हैं इसमें इक्वेशन वो वैल्यू कैसी है, माइनस सॉरी प्लस प्लस की है एक्स में भी और वाई में भी माइनस माइनस वो प्लस प्लस की है। तो जब भी प्लस प्लस होगा तो हमेशा क्या आएगा, माइनस माइनस, प्लस प्लस में माइनस माइनस लिख लिया, फिर दोनों प्लस है तो माइनस और माइनस। अभी यहाँ से तोड़ना सिखाया ही था ऑलरेडी, तो क्या तोड़ा था हमने इसे, फोर फोर और इसको सिक्स और थ्री, ठीक। तो सिक्स और थ्री यहाँ पे लिख लिया हमने। अब बस हम यहाँ पे कंपेयर कर लेंगे, डायरेक्टली वैल्यूज आ गई, उस प्रोसेस की जरूरत ही नहीं है। तो जब हमने कंपेयर किया था तो पिछली बार आंसर क्या आया था, सी एंड डी। कैसे आया था, एक बार ग्रेटर हो गया, ठीक, एक बार स्मॉलर हो गया। जैसे ही एक बार ग्रेटर होके एक बार स्मॉलर हो गया, ऑटोमेटिक आपका आंसर सी एंड डी हो गया, क्योंकि कोई भी चीज़ सेम टाइम पे स्मॉलर और ग्रेटर नहीं हो सकती है। इक्वल टू हो सकती है, ग्रेटर हो सकती है, लेस देन इक्वल टू हो सकती है, लेकिन स्मॉलर और ग्रेटर नहीं हो सकती। और आपके पास ऑप्शन केवल पाँच ही गिवन है, उन्हीं ऑप्शन में से आपको सर्च करना है, ठीक है। तो ये हो गया आपका smallest way solve the question. Next आगे चलते हैं और इसी तरह से क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। सपोज इस सीरीज में मैं कम से कम आपको बारह क्वेश्चन करवाऊंगी और सारे इसी मेथड पे बेस्ड जो फटाफट आपके हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। X square minus five x plus six is equals to zero, y square minus twelve y plus thirty six is equals to zero, ठीक। साइन टेबल को फिर से याद करिए अपने दिमाग में, आपने रिकॉल किया जल्दी से साइन टेबल, तो क्या था, plus plus minus plus प्लस माइनस और माइनस माइनस। तो क्या होगा, जब माइनस माइनस होगा हमेशा माइनस में आएगी, माइनस प्लस होगा तो प्लस में वैल्यू आएंगी, प्लस माइनस होगा तो माइनस प्लस में आएगी, और माइनस माइनस होगा तो प्लस और माइनस में आएगी। ठीक, तो अब इसके बेसिस पे क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्या वैल्यू आएगी आपकी, माइनस और प्लस है तो माइनस और प्लस में प्लस प्लस में वैल्यू आएगी, प्लस और प्लस, प्लस और प्लस। ठीक, तो अब इसको ब्रेक करना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे टू और थ्री से ब्रेक कर सकते हैं, टू थ्री ज़ा सिक्स और टू थ्री ज़ा सिक्स हो जाएगा, और प्लस का टू और माइनस का टू, माइनस माइनस का थ्री आपको फाइव दे देगा। तो एक बार प्लस का टू, एक बार माइनस का थ्री। ठीक, तो यहाँ पे वैल्यू तो प्लस प्लस की आनी थी, वो आप सॉल्व करोगे तो आपको पता चल जाएगा कैसे आती है। ठीक, फिर उसके बाद दूसरा देखेंगे तो minus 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 six, six six ज़ा थर्टी सिक्स और सिक्स प्लस सिक्स ट्वेल्व, तो minus minus six minus six. ठीक है, तो सिक्स और सिक्स वैल्यू आ गई। तो अब हम इसको कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे सीधे से दिख रहा है कि x जो है वो कम है, लेस देन y है। कैसे दिख रहा है, ये टू है, ये सिक्स है, वैल्यूज प्लस की हैं, तो यहाँ पे सिक्स ऑलरेडी ग्रेटर है, तो x is less than y, खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका x square plus nine x plus twenty equals to zero, और दूसरी इक्वेशन है y square plus fifteen y plus thirty six equals to zero. अब इसमें देखेंगे तो फिर से देखो प्लस प्लस की वैल्यू है, प्लस प्लस में हमेशा माइनस माइनस में आएगा, तो माइनस माइनस में क्या क्या आ जाएगा, बस यहाँ से यही देखना है। तो फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी होता है, तो फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी हो गया, और फिफ्टीन को थर्टी सिक्स में कैसे ब्रेक करेंगे, आ, ये कर सकते हैं हम twelve into three, twelve three ज़ा थर्टी सिक्स। ठीक, तो अब इसमें फिर से कंपेयर कर लेंगे। क्या कंपेयर किया हमने, हमने देखा यहाँ पे x जो है एक बार ग्रेटर देन y हुआ, फिर x लेस देन y हो गया, बात यहीं से ख़त्म हो गई। फिर देखो एक बार ग्रेटर हुआ, ठीक, और फिर एक बार लेस हो गया, तो यहाँ पे आंसर क्या आ गया, सी एन डी, काम ख़त्म। ठीक है, नेक्स्ट आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर पेज पे हम अपनी साइन टेबल बनाएंगे और काम और आसान होता जाएगा। नंबर थ्री क्वेश्चन है ये। ठीक है, ट्वेल्व क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे सॉल्व करेंगे और सारे साइन टेबल की मदद से ही।
Plus forty two is equals to zero. बस आपको अपनी कैलकुलेशन थोड़ी सी तेज़ करनी होगी, ठीक है, और लिखने का पैटर्न भी थोड़ा सा तेज़ करना होगा। यहाँ पे क्या था, plus plus minus plus plus minus और माइनस माइनस, तो माइनस प्लस प्लस में हमेशा माइनस माइनस, ठीक है, फिर इसमें प्लस प्लस माइनस प्लस में हमेशा प्लस प्लस, फिर माइनस प्लस रिवर्स हो जाएगा और माइनस माइनस में हमेशा प्लस माइनस मिलेगा, ठीक। ये कुछ नहीं है, इसको छोड़ दीजिएगा। अब चलिए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, अपने क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग फिर से। तो ये कौन से फॉर्म में दिया हुआ है, पहला है माइनस और प्लस के फॉर्म में। माइनस और प्लस में पहला आपको x की वैल्यू प्लस प्लस में मिलेगी, y की वैल्यू जो है वो प्लस प्लस के फॉर्म में है, तो दोनों वैल्यूज आपको माइनस माइनस में मिलेगी, ठीक है। और यहाँ पे इवन सॉल्व करने की भी ज़रूरत नहीं है आपको, अभी आपको बताया था जब दोनों प्लस प्लस होंगे तो ऑलरेडी x जो है वो ग्रेटर देन y हो जाएगा, ठीक। बस यहीं से क्वेश्चन खत्म हो गया, हमको यहाँ पे देखना ही नहीं पड़ेगा, ठीक। क्यों? क्योंकि एक बार x जब ग्रेटर हो जाएगा, फिर दूसरी बार भी x greater, फिर x greater और फिर x greater, ठीक। तो सीधे से यहाँ पे सॉल्व खत्म, साइन टेबल की मदद से आपका क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, x square plus sixteen x plus sixty equals to zero, y square plus eight y minus forty eight equals to zero. फिर से अब देखते हैं, यहाँ पे प्लस प्लस है तो आंसर आपको माइनस माइनस में मिलेगा, ये प्लस माइनस है तो प्लस माइनस में आपको आंसर प्लस और माइनस में मिलेगा, ठीक। सॉरी प्लस माइनस है, प्लस माइनस तो माइनस और प्लस में मिलेगा, ठीक है। अब देखते हैं कैसे मिलेगा। तो सबसे पहले 60 को कन्वर्ट करना है तो कैसे हम लोग कर सकते हैं, 16 को 60 बनाना है मल्टीप्लाई करके, तो 10 इंटू सिक्स, तो 10 इंटू सिक्स कितना हो जाएगा, माइनस का 10 और 6, ठीक, 10 सिक्स या 60। और दूसरा आंसर कितना आ जाएगा, 48 बनाना है, 48 को 8 से, तो कैसे कर सकते हैं हम लोग इसको, ट्वेल्व की टेबल में 48 आता है 4 बार, तो 12 माइनस एट फोर, ठीक है, तो 12 four minus four is eight, तो 12 और 4 हो गया। अब ये सब माइनस माइनस के हैं तो इसमें हम करके देखेंगे। अगर हमने यहाँ पे देखा कि माइनस टेन और माइनस सिक्स है, ठीक, एक बार एक्स ग्रेटर हो गया, एक बार एक्स स्मॉलर हो गया, ठीक, एक ये प्लस का 4 है, ये माइनस का है, तो फिर से यहाँ पे सी एन डी आ जाएगा। अब यहाँ पे अगर आपने देखा होगा तो आप सोच रहे होंगे इसकी वैल्यू कैसे हमने निकाली, 12 माइनस फोर करके, ठीक है, लेकिन अगर ये प्लस का था यहाँ पे तभी तो 8 आ पाएगा, लेकिन ये हमें मल्टीप्लाई करके सेम वैल्यू चाहिए माइनस फोर्टी एट, तो ये कैसे आई होगी। तो यहाँ के लिए ऑलरेडी आपको पता होगा कि अगर कोफिशिएंट जो है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स और वाई जो है वो पॉजिटिव होता है तो हमेशा बिगर वैल्यू में ही पॉजिटिव आता है, ठीक, ये तो मल्टीप्लाई करके ऑटोमेटिक आ ही जाएगा, आपको पता ही है, कोई जब मल्टीप्लाई करते हैं तो माइनस का साइन उधर चला जाता है। ठीक, तो ये नॉर्मल से कंसेप्ट है जो अगर आपको नहीं पता था तो वो जान लीजिए। और अगर कोफिशिएंट आपका, कोफिशिएंट आपका एक्स वाई का बिगर है, माइनस है, तो हमेशा बिगर जो है वो पॉजिटिव में चला जाएगा। ठीक, चलिए देख लेते हैं कैसे। जैसे मानो सपोज करो यही वाले को सॉल्व कर लेते हैं। ठीक, अगर इसको सॉल्व करना होगा तो हम लोग x plus eight y plus forty eight is equals to zero है। ठीक, तो इसको खोलेंगे हम लोग तो x y square plus twelve y minus four y, forty eight is equals to zero, y, y plus twelve minus four y plus twelve is equals to zero. तो यहाँ पे एक वैल्यू जो है वो वाई प्लस ट्वेल्व हो गई ब्रैकेट में और दूसरी हो गई y minus four. तो यहाँ पे y की value minus is equals to minus twelve हो गई और दूसरी वैल्यू हो गई आपकी प्लस फोर। ठीक, तो यहीं से आ गया माइनस ट्वेल्व और प्लस फोर। तो कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा, अगर होगा तो उसको क्लियर कर लीजिएगा यहाँ से देख के। ठीक है, अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, that is question number five. अब क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। X square minus fourteen x plus forty nine is equals to zero. इधर है y square minus fifteen y plus fifty six is equals to zero. तो अब हम अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो क्या है हमारा साइन टेबल के हिसाब से आ, क्या है माइनस और प्लस, तो माइनस प्लस हमेशा प्लस प्लस की वैल्यू देता है। अब देखेंगे यहाँ पे सिंपल से दिख रहा है सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, ठीक, और दूसरा सेवन फिफ्टी सिक्स है तो सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स। अब यहाँ पे हमने कंपेयर किया तो देखो सेवन सेवन कॉमन है, यहाँ पे इक्वल टू वाली सिचुएशन आ रही है। एक बार x is equals to y और एक बार x is less than y और दूसरी बार फिर से इक्वल्स टू और फिर से लेस देन, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा x is less than equals to y, ये हो गया आपका आंसर। ठीक, नंबर सिक्स पे आते हैं। X square minus fourteen x minus fifteen is equals to zero. ठीक है, नेक्स्ट है y square minus nineteen y plus sixty is equals to zero.
इसको सॉल्व करते हैं तो माइनस माइनस की सिचुएशन में क्या आंसर आएगा, माइनस माइनस में आंसर हमेशा प्लस और माइनस आता है, और माइनस और प्लस में आंसर क्या आना है, प्लस और प्लस आना है, ठीक। तो अब हम इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले अगर देखेंगे तो 14 को कैसे किया जा सकता है 15 बनाना, तो इसको हम बना सकते हैं 15 माइनस वन से, ठीक। तो 15 माइनस वन जो है वो हमें 15 दे देगा और 14 भी दे देगा। और दूसरा 19 को 60 बनाने के लिए, नाइनटीन को 60 बनाने के लिए 15 फोर ज़ा, ठीक, 15 फोर ज़ा 60। फिर से देखो यहाँ पे ये तो बराबर हो गया और ये ग्रेटर हो गया, एक्स इज ग्रेटर, ठीक है। फिर दूसरी कंडीशन में देखेंगे तो ये वाई ग्रेटर हो गया, तो दोनों सिचुएशन हो नहीं सकती है, तो सी एंड डी ऑटोमेटिक हो गया, ठीक। फिर क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं। ज़्यादा इसमें हम लोग टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है, फटाफट देखते हैं। देखो एक क्वेश्चन दिया हुआ है x square is equals to sixty four और दूसरी इक्वेशन दी हुई है sorry y square minus eighteen y plus eighty is equals to zero, ठीक। तो अब इसमें क्या करना है, फिर से हम लोग एक्स और वाई की वैल्यू निकालेंगे। आ, ये क्या दिया हुआ है आपका <laughs> 64 दिया हुआ है, ठीक है। तो एक बार प्लस में आएगा, एक बार क्या थी हमारी सिचुएशन, प्लस बी एक्स और माइनस बी एक्स, तो एक बार माइनस की वैल्यू आएगी, एक बार प्लस की वैल्यू आएगी एक्स की। और दूसरी तरफ देखेंगे ये माइनस और प्लस दिया हुआ है, तो माइनस प्लस में हमेशा प्लस प्लस आना था, ठीक। तो अब हम इसको सॉल्व कर लेंगे। कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पे देखा हमने 64 है तो 64 8 8 के फॉर्म में ही खुलेगा, 8 8 ज़ा 64। और दूसरी तरफ कंडीशन क्या है, 18 80, तो 18 को 80 यानी 8 इंटू टेन, टेन इंटू एट, ठीक है, तो 10 और ये 8 हो गया। जब यहाँ पे ऑलरेडी ग्रेटर है तो यहाँ पे सिचुएशन क्या हो जाएगी आपकी, जल्दी से बताइए यहाँ पे इक्वेशन क्या हो जाएगी। जैसे अगर आप देख पा रहे होंगे तो यहाँ पे एक बार x जो है वो लेस हो गया, ठीक, दूसरी बार ग्रेटर हो, सॉरी बराबर हो गया, फिर यहाँ पे x less हो गया और फिर यहाँ पे बराबर हो गया, तो यहाँ पे y is greater than equals to x, ये वाली कंडीशन आ गई, ठीक है। कोई डाउट? आगे चलते हैं। नेक्स्ट है आपका question number eight, x square minus seventy two plus ten is equals to zero. Next है y square plus eight y x है ये, ठीक है, और plus fifteen is equals to zero. फिर से यहाँ पे देखो माइनस प्लस है और ये प्लस प्लस है, y की वैल्यू माइनस माइनस में आएगी, इसकी वैल्यू प्लस प्लस में आएगी, तो यहाँ पे ऑटोमेटिक कोई सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, x is greater than y. Next question, X square minus x minus twelve is equals to zero, twenty y square minus y minus twelve is equals to zero. अब यहाँ पे फिर से देखेंगे, माइनस माइनस में हमेशा वैल्यू कैसी आएगी, प्लस माइनस में, और माइनस माइनस में फिर से माइनस प्लस में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, आंसर कैसे हो जाएगा, एक बार ये ग्रेटर हो जाएगा, एक बार माइनस हो जाएगा, ठीक। अब देखिए यहाँ पे क्या हमने अभी पीछे देखा था कि कांस्टेंट टर्म जो है, जो हमारा एक कांस्टेंट टर्म है वो कैसा है, माइनस के साइन वाला, यानी ये दोनों जो कांस्टेंट टर्म है ये कैसे हैं, माइनस के साइन वाले हैं। और जब ये माइनस के साइन वाले आते हैं तो आंसर हमेशा सी एंड डी ही होता है, इसमें भी कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। ये एक एक्सेप्शनल केस है, जहाँ पे भी कांस्टेंट टर्म में माइनस माइनस का साइन होगा वहाँ आंसर सी एंड डी ही रहता है, इसको भी सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक। कांस्टेंट टर्म्स के आंसर हमेशा सी एंड डी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नंबर टेन। ये सारे क्वेश्चन आ चुके हैं, ठीक है। आप पीछे के क्वेश्चन पेपर्स उठा के देखेंगे तो ये सारे क्वेश्चन आपको कहीं ना कहीं मिल जाएंगे। ये क्वेश्चंस ऐसे ही नहीं करा रहे हैं और इनके आंसर्स यही होंगे, ठीक है। आप कहीं से मैच कर सकते हो, अपना चाहो तो वैसे करके चेक कर सकते हो, ठीक। अब देखो इतना बड़ा सा है, ठीक, तो माइनस प्लस प्लस में हमेशा आंसर क्या आना है, माइनस माइनस, और प्लस और सॉरी माइनस और प्लस में कितना आना है हमेशा प्लस प्लस। तो यहाँ पे ऑटोमेटिक क्लियर हो गया, ये प्लस प्लस की वैल्यू है तो y is greater than x, आपके ऑप्शन में दिया होगा x is less than y, ठीक, तो ये वाला आपका ऑप्शन टिक हो गया। Next question, x square minus thirty seven x plus three hundred and twelve is equals to zero. Next question is y square plus eight y plus fifteen is equals to zero. तो यहाँ पे अगर हम सॉल्व करेंगे तो माइनस प्लस कितना होगा, प्लस प्लस, और प्लस प्लस की वैल्यू कितनी आनी है, माइनस माइनस, फिर से यहाँ पे x is greater than y, खत्म काम, ठीक। नेक्स्ट आते हैं लास्ट क्वेश्चन पे अपने, that is question number twelve. X square minus seventeen x plus seventy two is equals to zero, y square minus twenty seven y plus one eighty is equals to zero, ठीक। अब यहाँ पे क्या है, माइनस प्लस है तो आंसर हमेशा प्लस प्लस में आएगा, इधर भी प्लस प्लस में आएगा। अब जब यहाँ पे प्लस प्लस में आ जाएगा फिर इसको सॉल्व करना पड़ जाएगा, ठीक है। तो सेवनटीन को ऐसा ब्रेक करें कि सेवेंटी टू आ जाए मल्टीप्लाई करने पे, तो सेवनटीन को हम ब्रेक कर सकते हैं एट नाइन जा नाइन एट जा सेवेंटी टू, नाइन एट जा सेवेंटी टू और ये ब्रेक हो गया, ठीक है। नेक्स्ट ट्वेंटी सेवन को ऐसे ब्रेक करें कि वन एट्टी आ जाए, तो ट्वेंटी सेवन को हम ब्रेक कर सकते हैं वन एट्टी में ट्वेल्व और फिफ्टीन के फॉर्म में, ठीक। ट्वेल्व और fifteen into twelve into fifteen कितना हो जाएगा, वन एट्टी, ठीक है। अब कंपेयर करेंगे तो एक बार y is greater, फिर से y is greater, फिर से y is greater and again y is greater, तो x is less than y, ठीक। तो आई होप आप लोगों को ये अच्छे से क्लियरली समझ में आ गया होगा। कितने आसान क्वेश्चन होते हैं Quadratic Equation के, देखने में बहुत बड़े लगते हैं लेकिन कितने इजीली अगर आपने साइन टेबल याद कर ली होगी तो ईजिली आपको क्वेश्चन करने में कोई समस्या नहीं होगी। ज़्यादा से ज़्यादा एग्जामिनर खुद ही कोशिश करता है कि आपको कंसेप्ट आता है वो छोटे छोटे और आप उसको आंखों से देख के कर लें, ठीक है। क्वेश्चंस बनाए ही ऐसे जाते हैं कि ताकि आप ज़्यादा उसकी कैलकुलेशन में उलझो नहीं, ठीक। तो आई होप ये आप लोगों को क्लियर होगी। Thank you so much.